Hello class six, welcome to the class. Myself H D Mohit और मैं आपको पढ़ा रहा हूँ सोशल साइंस। सोशल साइंस में पॉलिटिकल साइंस, ठीक है, सोशल एंड पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर वन, उसका लेक्चर नंबर फोर आज हम कवर करेंगे। कौन सा? Lecture four. Lecture four में क्या है? डाइवर्सिटी इन ऑक्यूपेशन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। The system of earning for a living is very old. जो अर्निंग का सिस्टम है, जो कमाई का सिस्टम है, वो बहुत पुराना है। This system perhaps started after the discovery of agriculture. ये जो सिस्टम था वो शायद तब शुरू हुआ था जब एग्रीकल्चर की डिस्कवरी हो गई थी, ठीक है। When man discovered the art of agriculture, he and all his companion engaged themselves in cultivations. जब लोगों ने, जब व्यक्तियों ने, मतलब जो उस टाइम के लोग थे, उन्होंने डिस्कवर किया, ये आर्ट डिस्कवर की एग्रीकल्चर की, मतलब उन्होंने खेती करना सीखा, तो वो और उनके सभी साथी, सभी लोग कल्टीवेशन में ही लगे रहते थे। मतलब एक घर में अगर छः लोग हैं तो छः के छः लोग खेती में ही लगे हुए हैं। But with the passage of time, जैसे जैसे टाइम गुजरा, he came to realise that there was no need for all people to be engaged in agriculture. जैसे जैसे टाइम गुजरा उन्हें समझ में आया कि सभी लोगों का एग्रीकल्चर में जुड़े रहना, सभी लोग एग्रीकल्चर में काम करें, ये जरूरी नहीं है, ठीक है ना। Some of them, some of them could be spared for other jobs, ठीक है, कुछ लोग आ, दूसरी भी जॉब्स कर सकते हैं। समझ में आया? समझ में आई बात, ठीक है ना। So now some were engaged in agriculture, so अब कुछ लोग एग्रीकल्चर में लगे हैं। Some fought and defended them from the their enemies, कुछ लड़ रहे हैं और एनिमीज से बचा रहे हैं। Some were engaged in the production of the certain commodities, कुछ अलग अलग कमोडिटीज के प्रोडक्शन में लगे हुए हैं। While other were engaged in the exchange of commodities, और जबकि कुछ ऐसे लोग ऐसे काम में लगे हुए हैं जो कि कमोडिटीज को एक्सचेंज होती हैं, ठीक है। Other began manual jobs for them, और कुछ लोगों ने नौकरियाँ स्टार्ट कर दी। Thus there was a division of labour, और ये हुआ division of labour, labour labour का डिवीजन हुआ, which enable to early people to march towards civilization, और जिसने पीपल ये इनेबल किया, इस लाइक किया कि लोग सिविलाइजेशन की तरफ मार्च कर सकें, सिविलाइजेशन की तरफ जा सकें। देखिए क्या होता है, मैं आपको एक अच्छे से बता देता हूँ कि जब ये जो अर्निंग का सिस्टम है ये शायद तब रहा होगा जब एग्रीकल्चर स्टार्ट हुआ था, ठीक। लोगों ने जब एग्रीकल्चर करना सीखा था उसके बाद से ये सिस्टम शुरू हुआ होगा, ठीक है। जब लोगों ने एग्रीकल्चर स्टार्ट करना सीखा तो आप समझ लीजिए उनके घर में छह लोग हैं, तो छह के छह लोग लगे थे एग्रीकल्चर में, वही खेती में कटाई गुड़ाई कहीं कुछ कहीं कुछ ऐसे होता था, ठीक है। खेत है चार बीघा, चार बीघा में लगे हुए हैं छह लोग, ठीक। अब छह लोगों की चार बीघा में जरूरत नहीं है, वो काम दो लोग ही कर सकते हैं।
लेकिन उस टाइम ये बात समझ में नहीं आती थी लोगों को। फिर धीरे धीरे जब जैसे टाइम बीता, लोगों को ये बात समझ में आई कि सभी छह लोगों की ज़रूरत नहीं है खेती में, चार बीघा की खेती दो लोग भी कर सकते हैं, तो और बाकी के चार लोग और दूसरे काम कर लें। तो दो लोगों ने एग्रीकल्चर स्टार्ट कर दिया, खेती कर रहे हैं। कुछ लोग बॉर्डर पर चले गए, ठीक है, आर्मी, आर्मी वगैरह की जॉब ले ली, उसमें काम कर रहे हैं। कुछ लोग किसी के यहाँ लेबरी कर रहे हैं, कुछ लोग प्रोडक्शन जो होता है उसमें लग गए हैं, कुछ लोग आ, जो कमोडिटीज एक्सचेंज होती हैं, ठीक है ना, आ, जैसे आप समझ लीजिए गुड्स एक्सचेंज होते हैं। आज के टाइम पे हमने गेहूँ बेचा, हमें क्या मिला, पैसा मिला, ठीक है। तो ये जो आड़त होती तो उस टाइम ऐसे भी एक्सचेंज होते थे, तो कुछ लोग उस काम में लग गए, कुछ लोगों ने नौकरी शुरू कर दी, किसी साहूकार के यहाँ नौकरी कर दी, तो किसी कहीं के यहाँ नौकरी शुरू कर दी, राजा के यहाँ नौकरी शुरू कर दी। तो अब क्या हुआ, ये जो लेबर का डिवीजन हुआ, ठीक है, लोगों का, ये मजदूरों का काम में बंटवारा हुआ कि छह लोग छह जगह काम कर रहे हैं, मतलब छह लोग कहें तो पांच जगह काम कर रहे हैं और अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं, जिसने इनेबल किया उस टाइम के लोगों को कि वो सिविलाइजेशन की तरफ मूव कर सकें, सिविलाइजेशन की तरफ जा सकें। समझ में आया? चलिए, When man began to lead a community life and laid the foundation of villages, his activities were limited to primary activities like farming, fishing and hunting. जब लोगों ने कम्युनिटी लाइफ जीना शुरू किया और उन्होंने गांव बसाए, ठीक है, समझ में आया, पहले जंगलों में रहते थे, फिर जंगलों से निकल के जब आ, खुले में मैदानी इलाकों में आए, फिर उन्होंने गांव बसाए। तो गांव बसाए तो उनकी जो एक्टिविटीज़ थी वो लिमिटेड थी प्राइमरी एक्टिविटीज़ तक। प्राइमरी एक्टिविटीज़ क्या होती? फार्मिंग, ठीक है, खेती, फिशिंग, ठीक है, मछली पालन वगैरह, हंटिंग, शिकार करना, ठीक, समझ में आया। ये प्राइमरी एक्टिविटीज़ होती, तो इन्हीं प्राइमरी एक्टिविटीज़ तक वो लोग सीमित थे। Soon he began to process the raw material that he acquired from the nature. और जल्दी उन्होंने शुरू कर दिया कि रॉ मटेरियल्स की प्रोसेस में वर्क करना, जो कि वो नेचर से एक्वायर्ड करते थे। These activities were not primary but secondary activities. ये एक्टिविटी प्राइमरी नहीं होती है, लेकिन ये सेकेंडरी एक्टिविटीज होती हैं। तो अब कैसे देखिए क्या उन्होंने काम शुरू किया, लकड़ी है, पेड़ काटा, कारपेंट्री करना शुरू किया, ठीक है, उसके लकड़ी के सामान बनाना शुरू किया, बेचे तो बदले में क्या मिला, पैसा। वीविंग, ठीक है, वीविंग करना शुरू किया, डाइंग करना शुरू किया, समझ में आया। तो ये काम वो आ गए सेकेंडरी में। When villages grew into towns, जब विलेज बन गए टाउन इलाके, एंड टाउन इनटू सिटीज, और जब टाउन बन गए शहर, तो third type of activity develop, तो तीसरे टाइप की एक्टिविटी भी डेवलप हुई। Thus people offered their service for a payment, लोग सर्विस ऑफर्ड करते और उन्हें मिलता payment. These are called tertiary occupation या टर्सरी एक्टिविटीज, इन्हें बोलते हैं टर्सरी एक्टिविटीज या टर्सरी ऑक्यूपेशन, ठीक है। क्या होता है ये? Teaching, banking, engineering, clerical jobs are tertiary एक्टिविटीज। मैं टीचर हूँ, ठीक है, मैं आपको स्कूल में पढ़ाता हूँ, इसके बदले मुझे क्या मिलता है, ठीक है, इसके बदले जो हमारे प्रिंसिपल है वो मुझे देते हैं सैलरी, ठीक है। एक बैंक में बैठा हुआ व्यक्ति है, वो बैंक में पैसे निकालना और ये सब काम करता है, पैसे आपको देता है, उसको इस काम के भी पैसे मिलते हैं। एक इंजीनियर जो पुल बनाता है, घर का नक्शा डिजाइन करता है, उसको क्या मिलता, उसको भी सैलरी ही मिलती है। तो ये हुआ, हमने अपनी सर्विसेज दी और बदले में हमें मिले पैसे, ठीक है। तो इस टाइप की होती है tertiary sector, tertiary activities, tertiary jobs. समझ में आया? समझ गए ना? ऑक्यूपेशन में डाइवर्सिटी समझ गए, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे, इसको पूरा रिवाइज करेंगे। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। आपने अपना टाइम दिया उसके लिए thank you so much.